आज हम sore throat के बारे में बात करेंगे तो इसके कारण क्या है, कैसे पता करें कि वायरस से हुआ है या बैक्टीरिया से हुआ है, इन्वेस्टिगेशन क्या कराया जाता है, कैसे इससे बचा जाता है, ट्रीटमेंट क्या होता है इसका, ट्रीटमेंट में भी बच्चों में क्या है, एडल्ट्स में क्या है, एंटीबायोटिक का एग्जैक्ट डोज क्या है, कितने दिनों तक लेना पड़ता है, कौन सा एंटीबायोटिक्स दिया जाता है, तो सारी चीज़ों में हम आज बात करेंगे। लेकिन आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Sore throat में गले में दर्द हो सकता है, खराश हो सकती है, सूखा जैसा अंदर कुछ फील होगा, इरिटेशन हो सकता है, जलन हो सकती है और गले में दर्द खासकर कुछ खाने पीने के टाइम में ज़्यादा होगा, ड्यूरिंग सिचुएशन उस टाइम में ज़्यादा होती है। अगर sore throat के कारण के बारे में बात करें तो ये viral, बैक्टीरियल और कोल्ड एयर के चलते गले में इरिटेट होता है, गला ड्राई होता है। कोल्ड एयर में स्मोकिंग या अल्कोहल से भी sore throat होता है, एलर्जी से भी होता है, साथ में रिफ्लेक्स होता है, मतलब गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लेक्स डिसीज़, जो हमारे पेट का एसिड है और जो भी एसिड है वो ऊपर की ओर उठता है। अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले जो करना है आपको वो है कि पानी बहुत ज़्यादा पीना है। पानी पीने से क्या होता है, शरीर का हाइड्रेशन सही रहेगा और पेट का लुब्रिकेशन सही रहेगा। दूसरा जो है हाई प्रोटीन डाइट लें, जल्दी रिकवर होगा। गार्गल करना है नमक पानी का। अगर viral sore throat है उस कंडीशन में फीवर, रनिंग नोज़, नाक से पानी आ रहा है, आँख लाल हो रही है, ब्लॉक नोज़ है या नेज़ल कंजेक्शन भी हो सकता है, कफ भी हो सकता है। तो इन this symptomatic treatment अगर फीवर आ रहा है तो पैरासीटामोल ले सकते हैं। अगर रनिंग नोज़ है तो एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप की दवा ले सकते हैं, जैसे सिट्राजीन और लेवासिट्राजीन, लिवोसिट्राजीन, बोसेटिन, ये सब एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप दवा होती है। नेज़ल कंजेक्शन है, नेज़ल ब्लॉकेज है तो नेज़ो क्लियर का यूज़ हम अब वहाँ पे कर सकते हैं। कार्बोल प्लस के नाम से कैप्सूल आता है, उसको आप गर्म पानी में डाल के भाप ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रिलीफ करता है। अगर कफ है, खांसी बहुत ज़्यादा है तो ड्राई कफ के लिए जो सिरप आती है वो आप ले सकते हैं, जैसे ग्रीन लिंक्टस है, एस्कोरिल डी प्लस है, सेरी कफ है, ये सब आप लेंगे तो बेसिकली ये रिलीफ देगा। अगर फीवर भी है, साथ में नाक से पानी भी आ रहा है, कंजेक्शन भी है नाक में, तो इन तीनों दवा एक ही टैबलेट में अवेलेबल है मार्केट में, जैसे सिनारेस्ट है, फ्लू कोल्ड है और चेस्टन कोल्ड है, तो इनमें से कोई भी आप ले सकते हैं। अगर लग रहा है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चलते sore throat हुआ है, गले में काफ़ी ज़्यादा दर्द है, गले में दर्द हो रहा है, स्वेलिंग है, फीवर है, तो आपके जो tonsil हैं ये इनलार्ज हो जाते हैं, इनमें पस बन जाता है और आपके जीभ के पीछे छोटे-छोटे स्पॉट्स बन जाते हैं। अगर ये सब हो रहा है तो this things are मोस्टली बैक्टीरियल इन्फेक्शन मतलब बैक्टीरिया के चलते हुआ है तो एंटीबायोटिक्स देना पड़ेगा। एंटीबायोटिक्स में ड्रग ऑफ चॉइस जो हम बोलते हैं, जिसमें पेनिसिलिन ऑफ ग्रुप ड्रग्स, तो पेनिसिलिन में जैसे एमॉक्सिसिलिन और क्लेविनिलिक एसिड का जो कॉम्बिनेशन आता है, जिसे ऑग्यूमेंटिन नाम से, एमॉक्सिक्लेव नाम से, 625 फॉर नॉर्मल एडल्ट्स ये दिन में दो बार दे सकते हैं, कम से कम पाँच दिन ज़रूर लें। यही चीज़ अगर बच्चों में होती है तो यही एमॉक्सिक्लेव का जो डोज़ है according to body weight change हो जाएगा। और इसका जो डोज़ है ये 40 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट करके हम देते हैं। तो माइक्रोलिटिक्स भी इसमें दिया जा सकता है, एजिथ्रोमाइसिन भी इसमें बेटर काम करता है। तो ये थी सारी जानकारी sore throat और उसके ट्रीटमेंट के बारे में। I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।